नमस्कार, Vismi kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ Veg Chowmein. ये Veg Chowmein बनाना बहुत ही आसान है, बहुत जल्दी बन जाएगी और खाने में बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Veg Chowmein बनाने के लिए मैं सबसे पहले नूडल को गर्म पानी में डाल के उसको बॉयल कर लूँगी। तो यहाँ पे मैं मोटा वाला नूडल ली हूँ। मोटे वाले नूडल का बहुत अच्छा चाउमीन बनता है। तो आप जब भी बनाएं तो मोटे वाले चाउमीन से ही बनाएं। अगर आपके पास पतला वाला है तो कोई बात नहीं, उससे भी बना सकते हैं। तो यहाँ एक भगोने के अंदर पानी गर्म हो चुका है, इसके अंदर बॉयल आने लगा है और अब मैं इसके अंदर एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल दूँगी। रिफाइंड ऑयल डालने के बाद से मैं इसके अंदर नूडल डालूँगी और नूडल को अच्छे से पक जाने तक इसको बॉयल करते रहना है। बीच-बीच में इसको चलाते रहना है ताकि ये चिपके ना और गैस का फ्लेम हाई ही करके छोड़ देना है। पाँच से छः मिनट के अंदर नूडल एकदम परफेक्ट तरीके से पक के तैयार हो जाएगा। यहाँ नूडल एकदम परफेक्ट तरीके से पक चुका है। एक नूडल को मैं हाथ की सहायता से तोड़ के देखूँगी तो एकदम आसानी से ये नूडल टूट जाएगा। उसके बाद से मैं इसके अंदर का जो बचा हुआ पानी है उसको ड्रेन कर लूँगी। ड्रेन करने के लिए ये मोटे छेद वाला छन्नी लूँगी और इसके अंदर मैं ये नूडल को डाल दूँगी और नूडल डालने के बाद से मैं इसके अंदर ठंडा पानी डालूँगी। जब ये नूडल गर्म रहता है तुरंत अगर आप इसके अंदर ठंडा पानी डाल देंगे तो ये इंस्टेंट जो कुक होता रहता है वो बंद हो जाएगा। Veg Chowmein बनाने के लिए मैं यहाँ पे कुछ वेजिटेबल्स को कट कर ली हूँ, जिसमें पत्ता गोभी, गाजर, शिमला मिर्च, बीन्स, हरा प्याज, मिर्ची, अदरक और प्याज। चाउमीन बनाने के लिए या तो आप नॉन स्टिक की कढ़ाई में बनाएं या फिर लोहे की कढ़ाई में बनाएं। तो मैं यहाँ पे लोहे की कढ़ाई में बना रही हूँ। कढ़ाई जब एकदम अच्छे से गर्म हो जाएगा फिर मैं इसके अंदर कुकिंग ऑयल डाल दूँगी। कुकिंग ऑयल को मैं कढ़ाई के चारों तरफ अच्छे से कोटिंग कर दूँगी और कोटिंग करने के बाद से मैं इसके अंदर प्याज, शिमला मिर्च, हरी मिर्ची, गाजर, बीन्स, अदरक सब डाल दूँगी। और डालने के बाद से गैस का फ्लेम एकदम हाई रखना है और दो से चार मिनट तक इसको कुक करना है।
गाजर, शिमला मिर्च, बीन्स, प्याज इसको कुक करने में थोड़ा टाइम लगता है तो इसको पहले डाल देना होता है। उसके बाद से मैं इसके अंदर पत्ता गोभी और सग्गा प्याज ऐड करूँगी। सगा प्याज और पत्ता गोभी सबसे लास्ट में ऐड करूँगी क्योंकि ये गलने लगता है। गैस का फ्लेम एकदम हाई रखना है, नहीं तो ये अच्छा नहीं बनेगा, सब्ज़ी एकदम खिला खिला हुआ नहीं दिखेगा।
तो यहाँ पे मैं सारे सब्ज़ी को डाल दी हूँ। डालने के बाद से इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी और मिक्स करने के बाद से एक से दो मिनट तक इसको कुक करूँगी और जैसे ये कुक हो जाएगा फिर मैं इसके अंदर सॉस डाल दूँगी। टेस्ट के according green chilli sauce, red chilli sauce, tomato sauce, इनको डाल के अच्छे से मिक्स कर लूँगी और मिक्स करने के बाद से एक चम्मच विनेगर। विनेगर डालने के बाद से मैं इसके अंदर चुटकी भर नमक डालूँगी। इसके अंदर बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालना होता है क्योंकि जितने सॉस होते हैं उसके अंदर नमक रहता है और जो सोया सॉस होता है उसके अंदर भी नमक रहता है, तो नमक डालते टाइम थोड़ा सा ध्यान दें। सारे वेजिटेबल अच्छे से कुक हो चुके हैं और सॉस भी मिक्स हो चुका है और अब मैं इसके अंदर डालूँगी ये नूडल। ये नूडल देखिए कितना खिला खिला हुआ है और इसके अंदर आपको जितने लोग के लिए बनाना है उसके अकॉर्डिंग आप इस वेजिटेबल के अंदर नूडल को डाल सकते हैं। वेजिटेबल के अंदर नूडल डालने के बाद से अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद से वेजिटेबल के अंदर ये नूडल डालने के बाद से अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद से गैस का फ्लेम हाई ही रखना है। चाउमीन बनाते टाइम हमेशा गैस का फ्लेम हाई रखना है और लास्ट में मैं इसके अंदर डालूँगी सोया सॉस। डेढ़ चम्मच मैं इसके अंदर सोया सॉस डालूँगी। सोया सॉस डालने के बाद से मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी और मिक्स करने के बाद से ये हमारा Veg Chowmein बनके तैयार हो चुका है। आप चाहें तो इसको ऐसे भी बना के रख सकते हैं और जब कोई गेस्ट आए आपके वहाँ तो आप इसको तुरंत गर्म भी कर सकते हैं। अगर आपको मेरी ये Veg Chowmein रेसिपी पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए thank you so much.
Like subscribe share करो। Thank you.